इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Otosap-N Ear Drop बैक्टीरिया और फंगस के कारण कान में संक्रमण के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। यह संक्रमण पैदा करने वाले सूक्ष्मजीवों के विकास को रोकता है और कान में दर्द, सूजन, लालिमा, खुजली या जलन को दूर करने में मदद करता है। सुनिश्चित करें कि आपने उपचार का पूरा कोर्स पूरा कर लिया है। यह सुनिश्चित करेगा कि संक्रमण पूरी तरह से ठीक हो जाए और इसे वापस आने से रोका जा सके। कान की बूंदों का उपयोग करने के साथ साथ दर्द से राहत पाने के लिए प्रभावित कान पर दिन में कई बार गर्म सेक लगाएं। यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इसे खुराक और अवधि में प्रयोग करें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। ड्रॉपर को बिना छुए कान के पास रखें। ड्रॉपर को धीरे से निचोड़ें और दवा को कान के अंदर रखें। Otosap-N Ear Drop चार दवाओं से मिलकर बना है। नियोमाइसिन एक एंटीबायोटिक है। यह महत्वपूर्ण कार्यों को करने के लिए बैक्टीरिया द्वारा आवश्यक आवश्यक प्रोटीन के संश्लेषण को रोककर बैक्टीरिया के विकास को रोकता है। बेक्लोमेटासोन एक स्टेरॉइड है जो शरीर के केमिकल मैसेंजर के उत्पादन को रोकता है, जिसके कारण इन्फ्लेमेशन यानी कि सूजन और लाली तथा एलर्जी होता है। क्लोट्रिमेजोल एक एंटीफंगल दवा है। यह कवक कोशिका झिल्ली को नष्ट करके कवक को मारता है। यह आपके संक्रमण का इलाज करता है। लिडोकेन एक स्थानीय संवेदनाहारी है। यह दर्द की अनुभूति को कम करने के लिए नसों से मस्तिष्क तक दर्द के संकेतों को अवरुद्ध करके काम करता है। इस तरह Otosap-N Ear Drop कान के संक्रमण का इलाज करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।